जै शीराधा क्रिश्न, माग का पावन महीना चल रहा है। बहुत कम कर्मों से हम बहुत अधिक पुन्ने अर्जित कर सकते हैं। इसलिए अभी भी मौका है जादा से जादा इस पवित्र समय का सद्वियो कर लो। अब आज इस विडियो में हम आगे आने वाले वरत्योहारों की चर्चा करेंगे। जानेंगे कब है शटिलाई कादशी, पूजा का शुब मूरत समय और वरत्पारन समय जानेंगे। साथ ही प्रदोश वरत, मासिक्ष वरात्री वरत और मौनी अमवस्या कब मनाई जाएगी और गुप्न वरात्रे और बसंद पंच मी कब की है। इनकी भी चर्चा करेंगे। चर्चा हम शट्टिला एकादशी से शुरू करते हैं। शट्टिला मतलब 6 तरीकों से तिलो का प्रियोग। शट्टिला एकादशी बहुत ही पवित्र पावन और जल्दी फल देने वाली एकादशी है। शट्टिला का मतलब है छे तरीकों से तिलो का उपयोग करना, इस दिन तिलो का दान करने से मुक्ष की प्राप्ति होती है, माना चाहता है जो व्यक्ति जितनी जादा मात्रा में तिल का दान करता है, वो उतने हजार वर्षों तक सुर्ग में निवास करता है। इसके अलावा जो भी भग सच्चे मन और विदी विधान से इस व्रत को रखते हैं, उनके सभी कारे सिध होते हैं। शर्टिला एकादेशी पर क्या करे, कैसे पूजा करे की विडियो जल्दी आपको मिलेगी। अब आपको इस साल 2024 में शर्टिला एकादेशी की पूजा का शुब मूरत समय और व्रत पारन समय मतला व्रत खोलने का समय बताती हूँ। सबसे पहले आपको एकादेशी तिथी का समय बताती हूँ। देखो मादव मास, माग मास को मादव मास कहा जाता है, तो माग मास के कृष्ण पक्ष की शर्टिला एकादेशी तिथी स्टार्ट हो रही है 5 फेबरी 2024 को शाम को 5 बच के 24 पीम पर। और इस एकादशी तिथी का समापन होगा 6 फेब्ररी को शाम को 4 बच के साथ पी-म पर इस तरह सूर्य उदे में शुब मूरत के साथ एकादशी व्रत का पालन 6 फेब्ररी 2024 दिन मंगलवार को किया जाएगा सभी धार्मिक स्थलों पर वैशनव और सामर सम्प्रदायों में सभी जगा एक मत से एक ही दिन की एकादशी व्रत का पालन होगा अब इस तरह पांच फेब्ररी की दश्मी होगी उसी दिन तुलसी तोड कर रख लो एकादशी पर तुलसी भगवान को अर्पित तो की जाती है भोग में भी लगाई जाती है पर तुलसी दल को तोड़ा नहीं जाता है यह याद रखना 6 फेब्ररी की एकादशी और 7 फेब्ररी को द्वादशी है कई लोग प्रशन करते हैं कि जैसे 5 फेब्ररी की शाम को ही एकादशी तिसी स्टार्ट हो जाएगी तो ऐसे में क्या हम 5 फेब्ररी की शाम को भी एकादशी की नियमों का पालन करें तो देखो एकादशी की निय पुजााट करना शुम से काफ़ direito शुरू हो तो भी। जिस दिन एकाधशी सूर्य उद्धी में सुर्य इस सुरू होती है। उस पूरे दिन कि एकाधशी को हम मांते है। अब हम चर्चा करते हैं शर्टिला एकादशी 2024 में शुप पूजा मूरत की देखो 6 फेबरी को शर्टिला एकादशी वाले दिन आप भ्रह्म मूरत से ही स्नानादी करके पूजा पाट स्टार्ट करना बहुत शुप रहेगा ब्रह्म मूरत का समय है सुभा 5 बच के 32 एम से 6 बच के 20 एम के बीच का अभिजीत मूरत का समय है दुपहर को 12 बच के 18 मिनट से लेकर दुपहर में 1 बच के 2 मिनट तक का अच्छा इसके अलावा सुभा 10 बच कर 2 मिनट से दुपहर को 2 बच के 18 मिनट तक का समय पूजा के अगले दिन व्यग्धात योग सुभा से लेकर सुभा 8 बच के 50 मिनद तक रहेगा उसके बाद से हशन योग है जो अगले दिन 7 फरवरी को 6 बच के 9 अम तक रहेगा उस दिन जेश्ठा नक्षत्र सुभा से लेकर 7 बच के 35 मिनद तक रहेगा उसके बाद से मूल नक्षत्र है अब आपको अपने एकादेशी वरत का पारन समय मतलब रत खोलने का समय बताती हूँ अपने शट्टिला एकादेशी वरत का पारन यानि वरत खोलने का जो सबसे शुब मूरव समय है वो साथ फरवरी दिन बुद्वार सुभा साथ बच के छे एम पे मतलब सूर्य उदे होने के बाद से नौ बच के अठारा एम के बीच का होगा कुछ संप्रदायों में ये समय नौ चौदा एम से नौ छे आलिस एम का भी बताया जा रहा है पारन तिती के दिन दौदशी तिती समाप्त होने का जो समय है वो साथ फरवरी को दिन में दो बच के दो पीम है इसके बाद से त्रियो दशी तिती लग चाईगी जिन भक्तों का बुद्वार का या प्रदोश वरत होगा अगले दिन सागफर वरी को वो अपने एकादशी वरत का पारण कैसे करेंगे इस विशे पे हमारे चानल पर अल्रेडी वीडियो है वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है प्लीज एक बार वो अपना वरत खोलते हैं शुब मूरत समय में एकादशी वरत का पारण द्वादशी तिथी खत्म होने से पहले करना बहुत जरूरी होता है अगर हम द्वादशी तिथी खत्म होने से पहले अपने वरत का पारण शुब समय में नहीं करते हैं तो हमें वरत का पूरा स्पल न याद रखना द्वादशी तिती के भीतर अपने व्रत को ना खोलना पाप करने के समान माना गया है। इस आपको प्रश्न करेंगे कि भाई हमें तो नहीं पता चलती द्वादशी तिती याहरी वासर हमें नहीं पता चलता तो यह सारी बाते मैंने आपको सिर्फ जानकारी के लिए बताई है बाकी एक लाइन में जो हम शुप समय शुरू में बताते हैं बस आपको वह नोट करना कि इतने बजे सुर्योदे हो रहा है और इससे इतने समय के बीच में हमें अपना वरत खोलना है पास बाकि सारी गर्णा हमने कर रखी होती है अब हम प्रदोश्वरत के चर्चा करते हैं 7 फेबररी दिन बुद्वार को बुद्ध प्रदोश्वरत का पालन होगा त्रियोदेशी तिती स्टार्ट हो रही है 7 फेबररी को दिन में 2 बच के 2 पीम से और त्रियोदेशी तिती का समापन होगा 8 फेबररी को सुभा 11 बच के 17 अम पे प्रदोश्वरत पूजा का जो शुब मूरत समय है वो 6 बच के 5 पीम से 8 बच एक तालिस पीम के बीच का है 7 फेबररी को 8 फेबररी दिन ब्रस्पतिवार को मासिक शुवरात्री वरत का पालन होगा माग मास कृष्ण पक्ष की चतुरदशी तिती स्टार्ट हो रही है 8 फेबररी को 11 बच के 17 अम पर और चतुरती तिती का समापन हो रहा है 9 फेबररी को 8 बच के 2 अम पर शुवरात्री पूजा में मुख्य शिव पूजा रात को ही की जाती है इसलिए मासिक शुवरात्री वरत 8 फेबररी दिन ब्रस्पतिवार को रखा जाएगा शिवरात्री वरत में रात्री की पूजा का विशेश महत्व होता है पूजा का जो शुप मूरव समय है वो 8 फेबररी रात को 12 बच के 9 एम से 1 बच के 1 एम के बीच का समय है ये अब दी 52 मिनट की है इसमें आप शिवजी जी की पूजा जरूर करना माग महीने में पढ़ने वाली अमावस्या बहुत जादा महत्वून अमावस्या होती है इसे माग अमावस्या ये मौनी अमावस्या कहते हैं इस दिन मौन रहने का विधान है सूर्य उदे में शुक्रवार के सैयोग के साथ मौनी अमावस्या 9 फेबररी को मनाए जाएगी जल्दी ही आपको मौनी अमावस्या की डिटेल जानकारी वीडियो से दूगी इस दिन हम क्या करे क्या ना करे पूरी जानकारी मिलेगी 10 फेबररी से 18 फेबररी तक गुपनवरात्रे होंगे 13 फेबररी दोहजार चौबिस दिन मंगलवार को कुम्ब संक्रान्ती होगी 14 फेबररी दिन बुदवार की बसंत पंचमी और सरस्वती जी की पूचा है इसी के साथ मैं उमीद करती इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए उपियोगी होगी इस से रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी कमेंट से सजेशन है तो प्लीज हमें लिखे ज्यान बातने से बढ़ता है इसलिए इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें अब हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पे पी जरूर फॉलो करें प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब तैंक यू जैशी राधा कृष्ण